आज का हमारा टॉपिक है comparison of numbers fill in the boxes by using better than, less than or equal to sign number को पढ़ेंगे हम पहले 3145 दूसरा number है 5126 thousand place का number देखेंगे यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 5 है 3 क्या है? 5 से छोटा है तो हम यहाँ पर less than का sign लगाएंगे sign को बोलते हैं less than अब यहाँ पर लिखा हुआ है 1,749 यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? 1,749 दोनों ही number जो है equal है तो यहाँ पर हम sign लगाएंगे equal लोका 4,623 यहाँ पर लिखा हुआ है 4,633 तो देखिए thousand place में यहाँ पर भी 4 है 100 place में यहाँ पर 6 है यहाँ पर भी 6 है 10th place में यहाँ पर 2 है यहाँ पर 3 है तो दोनों अलग-अलग है तो 10th place का number 2 यह छोटा है 23 is less than 33 तो sign आएगा आपका less than का इसी तरीके से next number है 4715 यहाँ पर भी क्या है 4715 है तो दोनों ही equal है यहाँ equal to का sign लगाएंगे 2465 यहाँ पर 2000 है यहाँ पर 1000 है पहले ही number से पता चल गए कि यह number जो है बड़ा है 2 जो है greater है 1 से यहाँ निशान लगाएंगे greater than का next है 3758 तो 3700 यहाँ पर भी है 3700 यहाँ पर 58 है 50 है यहाँ पर 60 है 50 क्या है 60 से छोटा है तो यह होगे less than 3768 next है 5621 5600 यह 21 है और यह 31 है तो 21 क्या हो गया यह भी less than हो गया 2 जो है यह वाला जो number है 3 से छोटा है इसलिए less than 7100 equal है दोनों में 7100 यह 58 है और यह 48 है तो यहाँ पर 5 बड़ा है और यहाँ पर 4 छोटा है तो greater than का निशान है 6524 6525 यहाँ पर once place का number जो है चेंज हो रहा है बाकी तीनों number दोनों में सेम है तो यहाँ पर 4 है और यहाँ पर 5 है तो 4 क्या है less than है तो less than का sign आजए गया next है 2756 यहाँ पर है 1947 तो देखे यही number इसमें चेंज हो गया है यहाँ पर 2 है यहाँ पर 1 है तो 2 क्या है greater number है तो greater than का sign आजएगा 2942 2932 तो 2929 इक्वल है यह 10th place का number चेंज हो रहा है यहाँ पर 4 है यहाँ पर 3 है तो number क्या आजएगा यहाँ पर यह number बड़ा है तो greater than का निशान लग जाएगा next है आपका 2495 और यहाँ पर 2395 100 place का number चेंज हो रहा है यहाँ पर greater है यहाँ पर smaller है तो जो इसदर का number होता है उसी को sign लगाते है greater than आजएगा next है आपका 1424 यहाँ पर भी क्या लिखा हुआ है 1424 दोनों equal है तो equal to का निशाना जाएगा 3146 और यहाँ पर है 3156 यह दोनों number चेंज हो रहे है 4 less than है 5 से तो इहाँ less than का sign आएगा 3741 तो यहाँ पर है 3800 यह number चेंज हो रहा है 7 less than है 8 से यहाँ पर भी less than का sign आएगा 5428 और यहाँ पर है 5418 तो यहाँ पर 2 है यहाँ पर 1 है तो 2 क्या है greater है 1 से 1 से बड़ा है greater than का sign आएगा 3246 3256 यह वाला number 10th place का number चेंज हो रहा है यहाँ पर 4 चोटा है 5 से तो यहाँ पर less than का sign आएगा 2896 2896 equal equal सारी डिजिट equal है तो equal to का निशान आजाएगा 5495 5485 यह देखो यह चेंज हो रहा है 9 बड़ा है तो इसलिए greater than का निशान आजाएगा 6124 तो 24 और यह है 34 यह दोनों चेंज हो रहा है 2 छोटा है 3 से इसलिए यहाँ पर less than का निशान आएगा 7000 और यहाँ पर 6000 है तो 7000 बड़ा है तो greater का निशान आजाएगा 3000 3500 560 60 क्या है चेंज हो रहा है यहाँ पर less than हो गया 2415 2415 same निशान आगया 2458 2458 तो यह भी same है तो comparison of numbers करते समय आप सभी place के number को पहले check करेंगे जहाँ तक same है वहाँ तक देखते रहेंगे जो number change होगा उसी से आपको पता चलेगा कि वो number बड़ा है कि छोटा है